के बीच Shivsena को एक और विधायक का समर्थन मिल गया है। नेवासा विधानसभा सीट से चुने गए निर्दलीय विधायक शंकर राव ने मुंबई में उद्धव ठाकरे से मुलाकात के बाद उन्हें समर्थन पत्र सौंपा, जिसके बाद शिवसेना के समर्थक विधायकों की संख्या इकसठ पहुंच गई है। शिवसेना महाराष्ट्र में बीजेपी के साथ गठबंधन की सरकार बनाने के लिए फिफ्टी फिफ्टी के फॉर्मूले पर अड़ी है।
महाराष्ट्र में बीजेपी और शिवसेना के बीच खींचतान जारी है, साथ ही दोनों ओर से दबाव बनाने की राजनीति भी जोरों पर चल रही। सरकार बनाने पर चल रहा संघर्ष दिवाली के बाद ज्यादा तेज हो गया, जब दोनों पार्टियों के नेता अलग अलग वक्त पर राज्यपाल से मिलने पहुंचे। हालांकि दोनों पार्टियों के नेताओं ने इसे दिवाली के मौके पर हुई औपचारिक मुलाकात बताया। सबसे पहले शिवसेना के नेता दिवाकर राउते ने राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मुलाकात की। अटकलें लगाई गईं कि इस मुलाकात में दिवाकर राउते ने सरकार के गठन पर राज्यपाल से चर्चा की, लेकिन मुलाकात खत्म होने के बाद उन्होंने मीडिया के सामने सारी अटकलों पर विराम लगा दी।
मैं आज उनको दीपावली की शुभेच्छा मेरी ओर से, मेरी फैमिली की, कुटुंब की ओर से और मेरे परिवहन खाते के सब ओर से मैंने उनको शुभेच्छा दी।
शिवसेना नेता दिवाकर राउते के जाने के कुछ देर बाद महाराष्ट्र के सीएम देवेंद्र फडणवीस भी राज्यपाल से मिलने पहुंचे। कुछ देर की मुलाकात के बाद वो मीडिया से बात किए बिना ही वहां से चल दिए।
देवेंद्र फडणवीस मिलकर निकले हैं राज्यपाल से और इसके ठीक पहले मुलाकात हुई है शिवसेना के नेताओं की। यानी साफ है कि सियासी समीकरण दोनों ही पार्टियां अपने अपने तरीके से सेट करने की कोशिश कर रही हैं।
शिवसेना पहले ही ऐलान कर चुकी है कि वो फिफ्टी फिफ्टी फॉर्मूले के बिना बीजेपी के साथ अब एक कदम आगे नहीं चलेगी और अगर शिवसेना अपने रुख पर अड़ी रही तो बीजेपी के लिए महाराष्ट्र में सरकार बनाना मुश्किल हो जाएगा। महाराष्ट्र में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी, लेकिन वहां कोई भी दल बहुमत के करीब नहीं है और शिवसेना ये जानती है कि बीजेपी को सरकार बनाने के लिए उसकी जरूरत है। इस सियासी उठापटक के बीच बीजेपी ने भरोसा जताया कि महाराष्ट्र में हर हाल में वो शिवसेना के साथ गठबंधन की सरकार बनाएगी।
हमारे नेतृत्व में सरकार बनेगी और यह सरकार स्थिर सरकार पांच साल चलेगी।
वहीं दोनों पार्टियों के बीच चल रही खींचतान पर चुटकी लेने से एनसीपी भी पीछे नहीं रही। उसने शिवसेना की दबाव की राजनीति को दिखावा करार देते हुए उस पर तीखा तंज कसा।
शिवसेना ने पंजा बाहर निकाला है तो पंजा बाहर रहेगा कि सिकुड़ जाएगा, ये भी देखना पड़ेगा।
महाराष्ट्र में बीजेपी से टकराव के बीच शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना में एक बार फिर केंद्र की मोदी सरकार को निशाने पर लिया। आर्थिक मंदी का जिक्र करते हुए सामना में केंद्र सरकार से पूछा गया कि आखिर वो दिवाली के सन्नाटे पर चुप क्यों है। इस लेख का शीर्षक इतना सन्नाटा क्यों है भाई रखा गया, जो फिल्म शोले का एक मशहूर डायलॉग है।
साथ ही इस लेख में महाराष्ट्र के किसानों की हालत पर चिंता जताते हुए लिखा गया कि केंद्र सरकार ने उनके लिए कुछ नहीं किया। दिवाली पर लोगों का दिवाला निकालने का आरोप लगाते हुए सामना में नोटबंदी और जी एस टी पर भी गंभीर सवाल खड़े किए गए। पिछले कुछ महीनों में शिवसेना के मुखपत्र सामना में केंद्र सरकार के खिलाफ छपा इस तरह का यह पहला लेख है। माना जा रहा है कि सरकार बनाने के लिए फिफ्टी फिफ्टी फॉर्मूले पर अड़ी शिवसेना ने इस लेख के जरिए केंद्र पर दबाव बढ़ा दिया है। शिवसेना महाराष्ट्र की सत्ता में बराबर की भागीदारी और ढाई साल के लिए।